हेलो स्टूडेंट, आज हम करते हैं क्लास इलेवेंथ में चैप्टर पाँच की वर्कशीट जो चौदह बारह इक्कीस के, लेकिन हाफ ईयरली एग्जाम के कारण अब ये फोर्थ जनवरी को आई है। फर्स्ट क्वेश्चन इसमें पाँच माइनस तीन आइटा की पावर तीन को ए प्लस बी आइटा के रूप में व्यक्त करो। तो ए माइनस बी का जो होल क्यूब होता है, तो जब इसको खोलते हैं तो आता है ए क्यूब मतलब पाँच का क्यूब माइनस बी क्यूब मतलब तीन आइटा का whole cube minus three A B तीन पाँच तीन आइटा ए माइनस बी मतलब पाँच माइनस तीन आइटा। जब इसको हल करेंगे तो पाँच का क्यूब आ जाएगा एक सौ पच्चीस, तीन का क्यूब होता है सत्ताईस तो आ जाएगा माइनस सत्ताईस आइटा क्यूब, तीन को पाँच से गुना करेंगे आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह को तीन से करेंगे पैंतालीस, पैंतालीस को अंदर पाँच से गुना करेंगे तो आ जाएगा माइनस का दो सौ पच्चीस आइटा, माइनस और माइनस ये प्लस हो जाएगा, तीन को पाँच से गुना करेंगे पंद्रह को तीन से करेंगे पैंतालीस, पैंतालीस को इस तीन से करेंगे एक सौ पैंतीस, ये आ जाएगा आइटा को आइटा से करेंगे आइटा स्क्वायर, ये आ जाएगा एक सौ पच्चीस माइनस सत्ताईस, आइटा क्यूब का मान होता है माइनस आइटा तो ये आ जाएगा प्लस आइटा माइनस दो सौ पच्चीस आइटा, आइटा स्क्वायर का मान होता है माइनस एक तो आ जाएगा माइनस का एक सौ पैंतीस, एक सौ पच्चीस माइनस एक सौ पैंतीस ये आ जाएगा माइनस का दस, सत्ताईस आइटा माइनस दो सौ पच्चीस आइटा तो आ जाएगा माइनस का एक सौ अट्ठानवे आइटा। सेकंड है आइटा के लगातार निन्यानवे पूर्णांक घातों का योगफल कितना होता है, तो इसमें देखो क्या है, लगातार निन्यानवे घात लेनी है तो मैं लेता हूँ आइटा की पावर एक, आइटा की पावर दो, आइटा की पावर तीन प्लस आइटा की पावर चार, इस टाइप से चलता रहेगा। आइटा की पावर पाँच छः सात आठ, लास्ट में ले लेता हूँ सत्तानवे, अट्ठानवे और निन्यानवे। ठीक है, तो इसमें देखो क्या है, आइटा आइटा स्क्वायर होता है माइनस एक, आइटा की पावर तीन होता है माइनस का आइटा, आइटा की पावर चार होता है प्लस का एक, ऐसे चलता रहेगा। आइटा की पावर सत्तानवे को ऐसे लिख देते हैं आइटा स्क्वायर अड़तालीस छियानवे और एक सतानवे, अठानवे को लिख देते हैं या अठानवे है आइटा स्क्वायर उनचास अठानवे और निन्यानवे को लिख देते हैं आइटा स्क्वायर उनचास अठानवे और एक निन्यानवे। तो आइटा माइनस आइटा कट गया, माइनस वन प्लस वन कट गया। ऐसे हर बार चार चार पद कटते रहेंगे तो लास्ट में सत्तानवे अठानवे और निन्यानवे पावर रह जाएगी। आइटा की पावर दो होता है माइनस एक, तो माइनस एक की पावर अड़तालीस आइटा, फिर आ जाएगा माइनस एक की पावर उनचास, ठीक है, फिर आ जाएगा प्लस माइनस एक की पावर उनचास आइटा। तो माइनस एक की पावर अड़तालीस से प्लस एक होता है तो इसको लिख देंगे आइटा। माइनस एक की पावर उनचास, ये आ जाएगा माइनस एक और ये आ जाएगा minus iota. Iota minus iota cut जाएगा, आंसर आ जाएगा माइनस का एक। थर्ड है हमारे पास आइटा की पावर दो हज़ार तिरपन का मान लिखिए, तो इसको लिखते हैं आइटा स्क्वायर एक हज़ार छब्बीस और गुना में आइटा दो हज़ार बावन और एक दो हज़ार तिरपन, तो माइनस एक की पावर एक हज़ार छब्बीस आइटा, माइनस एक की पावर संग संख्या है तो यह आ जाएगा प्लस एक और आइटा, तो आंसर आ जाएगा आइटा। फोर्थ है जेड का योज्य प्रतिलोम लिखिए, तो योज्य प्रतिलोम के लिए पहले इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं, आ जाएगा तीन माइनस अंडर रूट माइनस सोलह होता है चार आइटा, दो minus under root minus nine होता है तीन आइटा, तो ऊपर नीचे ना दो प्लस तीन आइटा से गुना करते हैं, परिमेयकरण कर देते हैं। ऊपर जब गुना करेंगे तीन को दो से गुना करेंगे आ जाएगा छः, इस तीन को तीन आइटा से गुना करेंगे तो आ जाएगा प्लस का नौ आइटा, चार को दो से गुना करेंगे तो आ जाएगा माइनस का आठ आइटा, चार आइटा को तीन आइटा से गुना करेंगे तो आ जाएगा माइनस का बारह आइटा स्क्वायर, बटे में लगाएंगे A square minus B square. ये आइटा स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा तो ये प्लस का बारह हो जाएगा, तो आ जाएगा छः प्लस बारह ये आ जाएगा अट्ठारह, नौ आइटा माइनस आठ आइटा तो ये आ जाएगा प्लस का आइटा, और बटे में चार माइनस नौ आइटा स्क्वायर, ठीक है, तो आ जाएगा अट्ठारह plus iota, iota square minus one होता है तो आ जाएगा नीचे चार प्लस नौ, तो ये बन जाएगा अट्ठारह प्लस आइटा बटे में तेरह, अलग अलग कर देते हैं तो आ जाएगा अट्ठारह बटे में तेरह प्लस एक बटे में तेरह आइटा। तो जेड का योज्य प्रतिलोम ये होता है माइनस का जेड, तो आ जाएगा माइनस अट्ठारह बटे में तेरह माइनस एक बटे में तेरह आइटा, इनके चिन्ह चेंज हो जाएंगे। पांचवा क्वेश्चन, इसके वास्तविक और काल्पनिक भाग लिखिए, तो आ जाएगा एक बटे अंडर रूट पाँच प्लस तीन आइटा, ऊपर नीचे ना हम इसका परिमेयकरण कर देते हैं तो अंडर रूट पाँच माइनस तीन आइटा से ना ऊपर नीचे गुना कर देंगे, तो ऊपर तो बन गया अंडर रूट पाँच माइनस तीन आइटा, नीचे बनेगा A square minus B square, under root पाँच का स्क्वायर माइनस तीन आइटा का स्क्वायर।
यह आ जाएगा अंडर रूट पाँच माइनस तीन आइटा, यह आ जाएगा पाँच माइनस नौ आइटा स्क्वायर। तो बचेगा अंडर रूट पाँच बटे में चौदह माइनस तीन बटे में चौदह आइटा। तो इसका जो वास्तविक भाग उसको लिखते हैं आर ई जेड से, ये तो है अंडर रूट पाँच बटे में चौदह, और काल्पनिक भाग उसको लिखते हैं I am Z से, वह है माइनस तीन बटे में चौदह। इस टाइप से आपने इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है। Okay, thank you.